देवानंद के रुमैंस पर वैसे तो बहुत सारी फिल्में हैं लेकिन उन्हें सबसे जबरदस्त यही है जिसमें देवानंद एक ही फिल्म में तीन-तीन हिरोईन के साथ में रुमैंस कर रहे हैं आप मेंसे कुछ लोग तो समझगी गए होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ तीन देवियां के निर्देशक अमरजीत के साथ देवानंद की पहली फिल्म तीन देवियां ब्लैक अन वाइट में बनी इस फिल्म का कुछ हिस्सा कलर में भी दिखाई देता है इंटरल्यूड से बजने वाला गिटार का रिदम बासूरी, संतूर, गीत का मूड बना जाता है रफीश सहाब की दिल को छूने वाली आवाज और S.D. बर्मन का मार्वलस संगीत दिल जीत लेता है जैसे कोई magical combination हो sweetness और दिल की गहराईयों का बताने जैसी बात ये भी है कि देवानंद की इस फिल्म को एक ग्रेड का सर्टिफिकेट मिला था गीतकार मजरू सुल्तानपुरी संगीतकार सचिन देव बर्मन और आप सुनेंगे एक सौफ्ट रफी सौंग पिच्चराइजॉन चोकलेट हीरो देवानंद ऐसे तो न देखो के हमको नशा हो जाए ऐसे तो न देखो खुब सूरत सी कोई हमसे खता हो जाए ऐसे तो न देखो तुम हमें दोको फिर भी हम ना रुके तुम कहो काफिर फिर भी हैसे जुके बदा में नाज पेक सजदादा हो जाए ऐसे तो न देखो के हमको नशा हो जाए खुब सूरत सी कोई हमसे खता हो जाए ऐसे तो न देखो यू ना हो आखे रहे काजल घोले बढ़के बेहुदी हसी गेसु खुले खुलके फिर जुलफे सी आकाली बला हो जाए ऐसे तो न देखो के हमको नशा हो जाए खुब सूरत सी कोई हमसे खता हो जाए ऐसे तो न देखो हम तो मस्ती में जाने क्या क्या कहें लब ना जुकते ऐसा ना हो तुम्हें बेखरारी का गिला हमसे सिवा हो जाए ऐसे तो न देखो के हमको नशा हो जाए खुब सूरत सी कोई हमसे खता हो जाए ऐसे तो न देखो कर दो कर दो तो कर दो झाल झाल